भारत बनाम शिरुलंका के बीच खेले जाने वाली 2023 में T20 और ODI सीरीज के लिए 27 दिसंबर की राग को BCCI ने टीम इंडिया का एलान कर दिया अब मतादे कि इस सीरीज से कई दिगज़ चहरे बाहर हो गए वही ODI सीरीज की बात करें तो रोहिच शर्मा कप्तान बरकरार है लेकिन इस सीरीज से भी कई बड़े खिलाडियों को बाहर कर दिया गया है जिसमें रिशपपन्त, भुमनेशवर कुमार और गबर कहला जाने वाले शिखर धवन भी टीम इंडिया की ODI सीरीज का हिस्सा नहीं है लेकिन टीम इंडिया में बांगलदेश और न्यूजिलेंड सीरीज से आते आते श्रुलंका सीरीज में बड़ा बदलाव हो गया है आपको बता दें कि जहां T20 सीरीज में 5 तो वहीं वन डे सीरीज में 8 खिलाडी बाहर हो गया है किसी भी देश में किसी भी क्रिकेट बोर्ड में इतना बड़ा बदलाव शायद ही हुआ हो कि एक सीरीज से पहले 8 खिलाडियों को हटाया गया हो यह सिर्फ भारते क्रिकेट बोर्ड में ही ऐसा देखने को मिला है यानि कि एक सीरीज में आपको वो चहरे देखने को मिले जिन्हें या तो लंबे समय बाद मौका मिला या फिर वो अपने डेब्यू कर रहे थे लेकिन अगले ही सीरीज में उन सभी खिलाडियों के साथ साथ दिगजों को भी बाहर का रास्ता दिखाया गया है चले जानते हैं कि कितना बड़ा बदलाव 2022 से लेकर के 2030 तक आते आते टीम इंडिया में हुआ है न्यूजिलेंड के खिलाफ T20 टीम इंडिया में देखा जाए तो श्रेस अईयर, रिशपंत, कुल्दीप यादव, महुमत सिराज और भुवनेश्वर कुमार शामिल थे लेकिन अब इन पांचों खिलाडियों को श्रलंका के खिलाफ टीम T20 में नहीं लिया गया है जबकि राहुल तरिपाथी, रितुराज गायकवाड, अक्षप पटेल, शिमा मुमावी और मुकेश कुमार को एंट्री दी गई है वहीं वन्डे टीम के एक बार बात कर ले तो शिखर धवन, रजत पटिदार, यश्धूल, दीपक चाहर, राहुल तरपाथी, शारदुल ठाकुर, रिशप पंत और शाबाज एहमत श्रामिल थी जबकि श्रलंका के खिलाफ सीरीज के लिए हारदिक पांडिया और अरजदीप सिंग की एंट्री हुई है यानि कि टीम इंडिया के पास अब इतने सारे खिलाडी हैं, इतने सारे विकल्प हैं कि सीरीज दर सीरीज सिर्फ खिलाडी बदलते नजर आ रही है लेकिन क्या 2022 की तरह 2023 में भी टीम इंडिया को ये लगातार खिलाडियों का बदलना एक बहुत बड़ा मुश्किल का सबब बन जाएगा आपको बता दें कि हार्दिक पांडिया को T20 के लिए टीम की कमान दी गई है लेकिन पूरी तरह से इस पष्ट नहीं हो पाया है कि वो टीम इंडिया के पर्मनेंट T20 कैप्टन है BCCI ने अभी तक ऐसे कोई भी आधिकारिक पुष्टी नहीं की है वहीं रोहिच शर्मा वंडे के कप्तान है और ये भी पुष्टी अभी नहीं हुई है कि क्या रोहिच शर्मा ही भारती टीम के लिए तीनों प्रारूपों में नियमित कप्तान है आने वाले समय में BCCI इन सभी फैसलोपर से परदा उठा देगा और देखना दिल्चस्व रहेगा कि जो भारती टीम का नया चैन कमीटी होगा वो किस तरह से फैसला दिलेगा इस खबर में फिलाल इतना ही बागी की तमाम खबरों के लिए बना रही है वने लिए एक साथ